हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब ठीक होंगे। तो आज मैं आप लोगों को दे रही हूँ Mcan के जो फूड प्रोडक्ट्स होते हैं, जो snacks होते हैं, उनका रिव्यू दे रही हूँ। तो यहाँ पे एक एक करके मैं आपको दिखा रही हूँ aloo tikki, potato bites, smileys and French fries. सबसे पहले हम यहाँ पे आलू टिक्की को फ्राई करेंगे। तो ढाई तीन मिनट तक इसको फ्राई करना है और ये क्या बोलते हैं इसको, जब तक हमारे क्रिस्पी क्रंची ना बन जाए आलू टिक्की, तब तक हम इसको तेल में तलेंगे। तो इसमें जो स्पाइस हैं वो कम है, नमक भी ठीक है, बच्चों के पर्पज़ की ज़्यादा है। जिसको चटपटा पसंद है तो उसमें इसमें थोड़ा मतलब उतना स्पाइसी नहीं है, मसाले वगैरह थोड़ा कम लगे मुझे, लेकिन बच्चों के लिए परफेक्ट है। और अगर आप कभी गेस्ट आए हैं तो पाँच मिनट में बना के तैयार कर सकते हैं ये सारी चीज़ें। तो फिर मैं ट्राई कर रही हूँ यहाँ पे पोटैटो बाइट्स, तो इनको भी हम तलेंगे दो तीन मिनट तक, जब तक ये क्रिस्पी ना हो जाए। तेल अच्छे से गर्म हो रखा है, आप देख सकते हैं। और जब तक ये भी ऐसे करारे ना बन जाए तब तक हम इसको तलते रहेंगे। तो आसान सा है बनाना, जिसको नहीं भी आता है खाना बनाना वो भी इस तरीके से केवल फ्राई करना है और क्रिस्पी करारे होने तक फ्राई करना है। गैस में एक बार तेल को अच्छे से गर्म कर ले, फिर मीडियम फ्लेम पे दो तीन मिनट मिनट तक आप इसको फ्राई करके सर्व कर सकते हैं। अब इसी तरीके से मैं स्माइलीज और ये क्या है फ्रेंच फ्राइज भी ट्राई करूँगी। तो ये जो पोटैटो बाइट्स थे इन्हीं में थोड़ा स्पाइस ज़्यादा थे, चटपटा मतलब ज़्यादा था। बाकी सारी चीज़ें सिंपल नॉर्मल बच्चों के हिसाब की थी, नमक कम था और गार्लिक का फ्लेवर है इनमें, तो स्वाद अच्छा था। तो आप भी ज़रूर ट्राई करें। और कभी जैसे संडे के दिन या कभी पाँच मिनट में कुछ खाने का मन करे तो उसके लिए अच्छा ऑप्शन है। और जैसे प्राइस भी इनका ठीक ही है, जैसे हम कोई इनका रॉ मटेरियल भी लेते हैं तो वो भी हमें इतना ही पड़ जाता है, तो प्राइस भी कोई ज़्यादा नहीं लगा मुझे। तो एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करें और तो I hope आपको भी ये पसंद आ रहा होगा। ये फ्रेंच फ्राइज़ भी मुझे अच्छे लगे, लेकिन फ्रेंच फ्राइज़ में नमक नहीं था, इसको हम टोमेटो केचप के साथ सर्व कर सकते हैं या इसके ऊपर से आप नमक डाल के इसको सर्व कर सकते हैं। तो इस तरीके के सिंपल से प्रोडक्ट हैं और मतलब टेस्टी अच्छे लगे मुझे। जिसको ज़्यादा स्पाइसी पसंद नहीं है उसके लिए अच्छे हैं। पोटैटो बाइट्स में तो वो था स्पाइस अच्छा था, गार्लिक फ्लेवर था। तो ये एक एक करके मैं यहाँ पे आपके साथ प्रेजेंट भी कर रही हूँ। ये पोटैटो बाइट्स में सर्व किए हैं टोमेटो केचप के साथ। और ये देखिए, तो इन्हीं में थोड़ा मसाला ज़्यादा है, बाकी सारी चीज़ें स्पाइस कम है। तो आसान सा है बनाना और जिसको खाना नहीं भी बनाना आता है वो भी इनको बना के फ्राई करके खा सकते हैं। तो ये देखिए, ये टिक्की मैंने बंद जो ये बर्गर होता है उसके साथ सर्व किया है। और ये टोमेटो और ये क्या पत्ता गोभी तो घर पे ही थी तो मैंने ये टिक्की इसके साथ यूज़ कर ली। फ्रेंच फ्राइज़ भी ये देखिए यहाँ पे हमारे बन के तैयार हो गए हैं और झटपट से बन के तैयार हो जाते हैं पाँच मिनट में। हम चाय के साथ इसको आजकल मतलब शाम के टाइम पे या कोई गेस्ट आ जाए तो तब सर्व कर सकते हैं। अगर आपको नहीं भी खाना बनाना आता है तो आप ये लेके और इनको सर्व कर सकते हैं। तो इससे अच्छा इम्प्रेशन बनेगा आपका भी, क्योंकि आसान है फ्राई करना। बस फ्राई करना है इसको, बाकी सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें पहले से ऐड हैं। तो आई होप आपको ये रिव्यू पसंद आए, आया होगा। फिर मिलेंगे अपने नेक्स्ट प्रोडक्ट के साथ, नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए हेल्दी खाइए, हेल्दी रहिए। Take care and bye bye.